Top 100 questions of science जो हर एक एग्जाम के लिए उपयोगी ही, जिसमें साइंस के टॉपिक ही। तो शुरू करते ही क्वेश्चंस। वन, जीव विज्ञान की परिभाषा दें। उत्तर विज्ञान की वह शाखा जिसमें अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है उसे जीव विज्ञान कहते हैं। टू, जीव विज्ञान शब्द का पहला प्रयोग किस वैज्ञानिक ने और अब किया था? उत्तर, जीव विज्ञान शब्द का पहला प्रयोग लैमार्क एवं ट्रेवरेनस नामक वैज्ञानिक ने 1801 ई में किया था। थ्री, जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? उत्तर अरस्तु को। फोर, जीव विज्ञान की शाखा एपिकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? उत्तर मधुमक्खी पालन का। फाइव, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया। उत्तर हरगोविंद खुराना। सिक्स, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? उत्तर लेमोनेरिया। सेवन, चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया? उत्तर एडवर्ड जेनर ने। एट, वन किलो शहद में कितनी ऊर्जा होती है? उत्तर 3500 कैलोरी। नाइन, सबसे बड़ा सर्प कौन सा है? उत्तर अजगर। टेन, सबसे अधिक उम्र तक जीवित रहने वाला कशेरुकी कौन है? उत्तर कछुआ। इलेवन, अरस्तु के द्वारा समस्त जीवों को कितने समूहों में विभाजित किया गया है? उत्तर दो, जंतु समूह एवं वनस्पति समूह। ट्वेल्व, जीव विज्ञान के आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? उत्तर लिनियस को। थर्टीन, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? उत्तर होमोसेपियंस। फोर्टीन, कोशिका के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? उत्तर कोशिक विज्ञान। फिफ्टीन, फल का निर्माण कहाँ होता है? उत्तर अंडाशय में। सिक्सटीन, पत्ती का मुख्य कार्य क्या होता है? उत्तर प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा भोजन बनाना। सेवनटीन, वायु पर्यावरण का कौन सा घटक है? उत्तर अजैविक घटक। एटीन, पर्यावरण अधिनियम कब पारित हुआ? उत्तर 1986 ई। 19, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर 5 जून। 20, भूमि का विकृत रूप क्या कहलाता है? उत्तर मृदा प्रदूषण। 21, जल प्रदूषण नियंत्रण एवं निवारण अधिनियम कब पारित हुआ? उत्तर उन्नीस सौ ई में। 22, भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण कहाँ स्थित है? उत्तर कोलकाता। 23, ध्वनि प्रदूषण का मुख्य स्रोत है? उत्तर ऊंची आवाज या शोर। 24, रक्त का रंग लाल क्यों होता है? उत्तर हीमोग्लोबिन के कारण। 25, हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला लौह यौगिक कौन सा है? उत्तर हेमेटिन। 26, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? उत्तर तरल संयोजी ऊतक। 27, रक्त का पीएच मान कितना होता है? उत्तर 7.4। 28, रक्त बिंबाणु की मृत्यु कहाँ पर होती है? उत्तर प्लीहा में। 29। रक्त बिंबाणु का मुख्य कार्य क्या होता है? उत्तर रक्त का थक्का बनाने में मदद करना। 30। थैलेमस का क्या कार्य है? उत्तर दर्द, ठंडा तथा गर्म की पहचान। 31। मनुष्य में श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? उत्तर फेफड़ा या फुफ्फुस। 32। मनुष्य में अवशेषी अंग कौन सा है? उत्तर कर्ण पल्लव पेशियां। 33। महिलाओं में मासिक धर्म की अवधि कितनी होती है? उत्तर 28 दिन। 34। महिलाओं में गर्भावस्था की अवधि कितनी होती है? उत्तर 266, 270। 35। टिकाऊ विकास के मुख्य पांच क्षेत्र कौन से हैं? उत्तर जल, ऊर्जा, स्वास्थ्य, कृषि तथा जैव विविधता। 36। सर्वप्रथम जैव विविधता का प्रयोग किसने किया? उत्तर ई ओ विल्सन। 37। उड़ने वाली मछली कौन सी है? उत्तर इक्सोइटस। 38। क्षय रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? उत्तर फेफड़ा। 39। क्षय रोग का लक्षण क्या है? उत्तर बार बार खांसी के साथ कफ, रक्त निकलना। 40। हैजा रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? उत्तर आंत। 41। मटर में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? उत्तर 14। 42। मनुष्य में लगभग कितने अवशेषी अंग पाए जाते हैं? उत्तर 100। 43। रेजिन किस प्रकार के पौधे से निकलता है? उत्तर शंकु के पौधे से। 45। सेब का खाने योग्य भाग कौन सा है? उत्तर पुष्पासन। 45। हैजा रोग का लक्षण क्या है? उत्तर लगातार डीएसटी और उल्टियाँ। 46। पोषण पदार्थ किस कहते हैं? उत्तर वे पदार्थ जो जीवों में विभिन्न प्रकार के जैविक कार्यों के संचालन एवं संपादन के लिए आवश्यक होता है उसे पोषण पदार्थ कहते हैं। 47। ग्लूकोज के एक अणु में श्वसन में कितने एटीपी अणु प्राप्त होते हैं? उत्तर 38 एटीपी। 48। श्वसन किस प्रकार की क्रिया है? उत्तर उपचयी क्रिया। 49। प्रकाश रासायनिक क्रिया का एक एनी नाम क्या है? उत्तर हिल क्रिया। 50। वन उत्पादन केंद्र कहाँ स्थित है? उत्तर रांची। भौतिक विज्ञान 51। भौतिक विज्ञान किसे कहा जाता है? उत्तर विज्ञान की वह शाखा जिसने द्रव्य तथा ऊर्जा और उसकी परस्पर क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है उसे भौतिक विज्ञान कहते हैं। 52। किसी राशि के मापन के निर्देश मानक को क्या कहते हैं? उत्तर मात्रक। 53। ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? उत्तर जूल। 54। कार्य द्वारा प्राप्त ऊर्जा क्या कहलाता है? उत्तर यांत्रिक ऊर्जा। 55। उपग्रह का कक्षीय चाल किस पर निर्भर करती है? उत्तर पृथ्वी तल से ऊंचाई आर।
56 दाब किसे कहते हैं? उत्तर, किसी सतह के एकांत क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। 57 पहाड़ों पर खाना बनाने में कठिनाई का क्या कारण है? उत्तर, वायुमंडलीय दाब की कमी। 58 पास्कल का नियम संबंधित है? उत्तर, द्रव दाब से। 59 दाब का ऐसे ही मात्रक मात्रक क्या है? उत्तर, पास्कल। 60 वायुमंडलीय दाब को किस यंत्र से मापते हैं? उत्तर, बैरोमीटर। 61 पानी की भरी बोतल में सबसे अधिक दाब कहाँ पर होती है? उत्तर, बोतल की पेंदी पर। 62 द्रव की शुद्धता की जांच किस यंत्र द्वारा किया जाता है? उत्तर, लैक्टिमीटर। 63 घनत्व का सूत्र क्या है? उत्तर, द्रव्यमान आयतन। 64 पारे का हिमांक कितना होता है? उत्तर 39 डिग्री सी। 65 गर्म सूप स्वादिष्ट क्यों लगता है? उत्तर, गर्म द्रव का पृष्ठ तनाव कम होने के कारण। 66 श्यान बल किसे कहते हैं? उत्तर, किसी द्रव का गैस की दो क्रमागत परतों के बीच उनकी आपेक्षित गति का विरोध करने वाले घर्षण बल श्यान बल कहते हैं। 67 एक आदर्श तरल की श्यानता कितनी होती है? उत्तर शून्य। 68 धारा द्रव प्रवाह के महत्व वेग को क्या कहते हैं? उत्तर क्रांतिक वेग। 69 ध्वनि की तीव्रता व्यक्त करने का क्या मात्रक है? उत्तर बेल। 70 जल में ध्वनि का चाल कितना होता है? उत्तर सौ सौ सत्तासी मी से। 71 लोहे में ध्वनि का चाल क्या होता है? उत्तर 5130 मी से। 72 जे का मान कितना होता है? उत्तर 4.186 जूल कैलोरी। 73 ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? उत्तर चांदी। 74 ऊष्मा धारिता का मात्रक क्या है? उत्तर जूल के पचहत्तर। पूर्णतः कृष्ण पिंड की अवशोषकता कितनी होती है? उत्तर एक। 76 प्रकर्ष क्या है? उत्तर एक ऊर्जा। 77 प्रकर्ष किस प्रकार का रंग है? उत्तर अनुप्रस्थ तरंग। 78 प्रकाश की वेग की गणना सबसे पहले किसने की थी? उत्तर रोमन ने। 79 प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का परास कितना होता है? उत्तर 3900 ए डिग्री से 7800 ए डिग्री तक। 80 इंद्रधनुष में कौन सा रंग दिखाई नहीं देता है? उत्तर काला। उन्तासी दूरबीन का आविष्कार किसने किया? उत्तर गैलीलियो। 82 प्रकाश की गति किसके अंदर न्यूनतम हो जाती है? उत्तर कांच में। 83 रंगीन टेलीविजन में किस रंगों का उपयोग किया जाता है? उत्तर लाल, हरा, नीला। 84 धूप में चमड़े की क्षमता कितनी होती है? उत्तर जीरो डायोप्टर। 85 लाल कांच को अधिक ताप तक गर्म करने पर वह कैसा दिखाई देगा? उत्तर हरा।
86 चुंबक लोहे अपनी ओर आकर्षित करती हैं, इस गुण को कहते हैं। उत्तर चुंबकत्व। 87 चुंबकत्व का क्या कारण है? उत्तर आवेशों की गति। 88 चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या है? उत्तर गॉस। 89 मंदाकिनी का निर्माण किससे होता है? उत्तर 98 परसेंट भाग तारों से तथा शेष 2 परसेंट गैसों या धूल से। 90 एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं? उत्तर 2.54 सेंटीमीटर। 91 गामा किरणों की खोज किसने की? उत्तर बैकुरल ने। 92 चीनी का घुलना कौन सा परिवर्तन है? उत्तर भौतिक परिवर्तन। 93 कोयले का जमना कौन सा परिवर्तन है? उत्तर रासायनिक परिवर्तन। 94 बर्फ का पिघलाना कौन सा परिवर्तन है? उत्तर भौतिक परिवर्तन। 95 प्रकृति में जल कितनी अवस्थाओं में पाई जाती है? उत्तर ठोस, गैस और द्रव। 96 अश्रु गैस का क्या नाम है? उत्तर हाइड्रोजन सल्फाइड। 97 खाना पचाने में किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? उत्तर एच का। 98 पीएच मूल्यांक क्या दर्शाता है? उत्तर किसी घोल का अम्लीय या क्षारीय होना। 99 बारूद बनाने में किस लवण का उपयोग किया जाता है? उत्तर पोटेशियम नाइट्रेट। 100 विलयन किसे कहते हैं? उत्तर दो या दो से अधिक पदार्थों का समान मिश्रण को विलयन कहा जाता है। Thank you for watching guys. All the best.